जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। थिएटर्स का खुलना धीरे धीरे ही सही, लेकिन अब शुरू हो चुका है। ऐसे में कई सारी मूवीज़ हैं जो कि लाइंड अप हैं थिएटर्स में रिलीज़ होने के लिए, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म अब एक ऐसी जगह बन चुका है जहां पर दर्शक अपने मन के मुताबिक जाकर मूवीज़ देख सकते हैं। तो ऐसे में जितने भी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं वो डायरेक्ट रिलीज़ वाली मूवीज़ भी देखते हैं। अब ऐसे में Looop Lapeta की चर्चा, जो कि Taapsee Pannu की मूवी है, इसके बारे में चर्चा काफ़ी दिनों से चल रही थी। जब इसका ट्रेलर आया था तब भी इसने काफ़ी ज़्यादा बज़ क्रिएट किया था और अब ये मूवी फाइनली हमारे सामने आ चुकी है। तो बात करते हैं इस मूवी के बारे में कि इस मूवी में क्या कुछ है जो आप इससे एक्सपेक्ट कर रहे हैं और ये मूवी दर्शकों की उम्मीदों पर कितना खरा उतरेगी और घर पे बैठकर देखना भी इसको मतलब सहूलियत दे पाएगा इस मूवी को कि नहीं दे पाएगा। तो ज़रा इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं इस वीडियो में। Taapsee Pannu बॉलीवुड की एक मंझी हुई अभिनेत्री बन चुकी है। पिछले कुछ सालों में उन्होंने अपने किरदारों से हर किसी को प्रभावित किया है। उनकी हर एक मूवी में उनका किरदार कुछ अलग और ख़ास होता है। तापसी अब वैसे ही फिल्में चुनती हैं जिसमें कि उनके किरदार को एक मुख्य किरदार की तरह पेश किया जाता है, इसलिए उनको बॉलीवुड की दूसरी कंगना रनौत भी कहा जाने लगा है। पिछले कुछ सालों से उनके द्वारा किए गए फिल्मों को देखें तो चाहे वो हसीन दिलरुबा हो या फिर रश्मि रॉकेट हो, इन सभी मूवीज़ में जो एक बात कॉमन थी वो ये थी कि या तो वो मुख्य किरदार के बराबरी पर थी या फिर उनका ही किरदार मुख्य भूमिका में था। दोनों फिल्मों में उनके अभिनय की तारीफें ही हुई थीं। एक बार फिर तापसी एक और दमदार किरदार के साथ दर्शकों के बीच आ चुकी है। उनकी फिल्म Looop Lapeta आज नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई है। उनकी फिल्म में उनके साथ ताहिर भसीन भी नजर आने वाले हैं। Taapsee Pannu और ताहिर भसीन की ये film Looop Lapeta film Run Lola Run की एडॉप्टेशन है, जिसमें भारतीय माइथोलॉजिकली का तड़का लगाया गया है। एक तरह से देखा जाए तो ये पूरी तरह से उसी फिल्म पर आधारित है। उस फिल्म को देखे हुए दर्शकों को बहुत हद तक इस फिल्म में समानांतरता नजर आएगी। फिल्म की कहानी दो अलग अलग किरदारों की है जिनकी अपनी अपनी लाइफ में बहुत मुसीबतें हैं। तापसी अपनी जान देना चाहती है लेकिन कोशिश करती है जिसमें कि वो सफल नहीं हो पाती। उसकी ज़िंदगी में Tahir Raj Bhasin की एंट्री होती है। लव के साथ साथ नई मुसीबतें आना शुरू होती हैं। ताहिर की वजह से एक बार फिर दोनों मुसीबत में फंसते हैं और लव के चक्कर में तापसी भी इसमें उलझ जाती है। अब इस पूरी फिल्म में तापसी कैसे ताहिर को इस क्राइम के दलदल से निकालती है, उसी की ये कहानी है। कहानी इतनी सी ज़रूर है पर इसमें ट्विस्ट और टर्न इतने सारे हैं कि आप इससे चिपके ही रह जाएंगे। फिल्म में तापसी का काम पहले की तरह ही बेहतरीन है। वो रिपीटेड लगने से इस बार थोड़ा सा बच गई है। उन्होंने फिल्म में अपने किरदार को बोल्डली निभाया है। ताहिर एक ऐसे अभिनेता हैं जो अपना रेंज दिखा रहे हैं। छिछोरे में जो काम उन्होंने किया था वो उससे और आगे ही बढ़ते जा रहे हैं। उनकी हर फिल्म और प्रोजेक्ट में उनका काम लोग नोटिस कर रहे हैं। यहाँ भी वो कमाल के लगे हैं। डरे सहमे परेशानी से निकलने के लिए हाथ पैर मारते लड़के के किरदार में वो बखूबी दिख रहे हैं। दिव्येंदु भट्टाचार्य ने भी बहुत अच्छा और शानदार काम किया है। इस बार वो कुछ अलग करते हुए दिखे हैं। सारे किरदारों को अपनी उंगलियों पर नचा रहे हैं। निर्देशक निर्देशन अच्छा है। आकाश भाटिया की भी तारीफ की जानी चाहिए। उन्होंने फिल्म बाकी कहानी अलग ना होने के बावजूद दर्शकों को बांधने में सफलता ही हासिल करी है। अब बात यही आ जाती है कि इस मूवी को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए। तो देखिए, नेटफ्लिक्स से सब्सक्रिप्शन अगर है और कुछ नया नहीं मिल रहा है तो इसे देखने में आखिर हर्जी क्या है। फिल्म आपको एंटरटेन ज़रूर करेगी। कुछ शानदार की उम्मीद मत रखिएगा अगर आपने रन लोला रन देखी हुई है, जिसकी कि ये हिंदी अडॉप्टेशन है।
उसे देखी है तो ये फिल्म आपको बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं करेगी। हाँ, देसी अंदाज और यहाँ के किरदार आपको मज़ेदार लग सकते हैं, तो अगर कुछ बहुत ही स्पेशल नहीं है आपके पास देखने के लिए तो आप इस मूवी को बिल्कुल देख लें, क्योंकि ये एक परफेक्ट वीकेंड टाइम पास आपके लिए हो सकती है। और फिर Taapsee Pannu देखिए, चाहे वो कितनी ही बातें कर लें लेकिन किरदार तो वो अच्छे ही निभाती है और एक्टिंग उनकी वाकई में अच्छी है। तो ऐसे में इस मूवी को देखना कहीं से कहीं तक भी आपके लिए घाटे का सौदा तो साबित नहीं होगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।